तो वेलकम फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ba sem 4 का general elective paper, generic elective paper आपका सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र। जिन लोगों ने समाजशास्त्र को जेनरिक इलेक्टिव यानी कि जी का पेपर रखा है, उनका सेमेस्टर 4 में किस प्रकार क्वेश्चन पूछा जाता है देखिए। यह 2021 में दोस्तों लिया गया एग्जाम का पेपर है, ठीक। और अब मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ कि किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस टाइप के प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पे देखिए सोशोलॉजी है, समाजशास्त्र, जेनरिक इलेक्टिव है, ठीक, जी का पेपर और सेमेस्टर 4 है। तो आइए देखते हैं, 2021 में इसका एग्ज़ाम हुआ है, नवंबर महीने में, सॉरी दिसंबर महीने में, 1 दिसंबर को। और यहाँ पे टाइम आपको जो है 3 घंटे दिए गए हैं। समय आपका 3 घंटा हो गया। Full Marks यानी कि पूर्णांक आपके 80 होते हैं और 20 आपके कॉलेज की तरफ से दिए जाते हैं, ठीक। अब आइए देखते हैं कि यहाँ पे प्रश्न किस प्रकार के पूछे गए हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि answer any 4 question in which, ठीक, क्वेश्चन 1 इज आपका कंपलसरी है, यानी कि प्रश्न संख्या 1 आपके कंपलसरी है, इसे बनाना है। उसके बाद किसी अन्य 3 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रश्न संख्या 1 का उत्तर देना ही देना है, उसके बाद जितने बचते हैं उनमें से किसी 3 प्रश्न के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि write short notes on any 4 of following, यानी कि निम्नलिखित किन्हीं 4 प्रश्नों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखने हैं। यहाँ पे एक प्रश्न आपका 5 मार्क्स का है, 4 प्रश्नों को बनाएंगे आपका 20 मार्क्स मिलेगा, यानी कि 5 नंबर के एक प्रश्न। तब इसका उत्तर आपको कितने में लिखना है दोस्तों, एक खड़ा पन्ना का एक साइड, ठीक। 5 अंक के जितने भी प्रश्न होते हैं इसका उत्तर इसी तरह लिखना है। यहाँ पे पहला है आपका जनजातीय संगठन, ठीक ना, यानी कि tribal social organisation क्या होते हैं, जनजातीय संगठन, जो जनजाति एक साथ मिलकर अपनी संगठन बनाते हैं उसे जनजातीय संगठन कहा जाता है। तो इस तरह करके आपको लिखना है, वो लिख दीजिए। चाहे नातेदारी, नातेदारी क्या होता है, ठीक ना, Kinship क्या होता है, इसके बारे में आप लिख सकते हैं। अगला है धर्म, यानी कि रिलीजियस के बारे में एक छोटा सा पैराग्राफ लिख सकते हैं। या फिर युवा संगठन जो होता है, Youth Organisation, कि देश के विकास और भविष्य के लिए, उन्नति के लिए यह संगठन जरूरी होता है, उसके बारे में लिख दीजिए। क्रय विवाह क्या होता है, Marriage by purchase, है ना, तो इसके बारे में भी आप लिख सकते हैं कि जब खरीद कर विवाह किया जाता है तब उसे क्रय विवाह कहा जाता है। परिवार या Family किसे कहते हैं, देखिए मैंने समाजशास्त्र कभी नहीं पढ़ा है, फिर भी इस सब की चीज़ें जो है समाजशास्त्र, हिस्ट्री, इन सब की चीज़ें आपको मालूम होंगी क्योंकि हम लोग बचपन से ही इसमें पले बढ़े हैं, ठीक ना। तो परिवार क्या है, तो यह व्यक्तियों का एक समूह होता है जो कि आपसी रक्त का पारस्परिक संबंध होता है, ठीक ना, उसे परिवार कहते हैं। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर दे दीजिए, किन्हीं 4 का ही उत्तर देना है। यहाँ पे टोटल आपके 6 दिए गए, छः, छः में से किसी 4 का उत्तर देना है, जो कि बहुत ही ईजी लगा मुझे। अगला है दोस्तों, यहाँ पे आपके टोटल प्रश्न संख्या 120 मार्क्स का हो गया।
अब इधर आपके जितने भी बचते हैं इनमें से किसी तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं और प्रत्येक प्रश्न आपका जो है ट्वेंटी मार्क्स का है। टोटल आपके प्रश्नों की संख्या कितनी है? टोटल आपके पास यहाँ पे आठ क्वेश्चन है, आठ में से किसी तीन का चार का उत्तर देना है, तो इसमें से एक का उत्तर दे दिए, आप तीन का ही उत्तर देने हैं। और बीस मार्क्स का प्रश्न है, यानी कि आपको इसका उत्तर दो पेज में देना है, दो पेज सॉरी चार पेज, चार पेज बोले तो दो खड़ा पन्ना, ठीक है दोस्तों। और इसके शब्दों में संख्या हो जाएगी आपकी 280 से 320 शब्दों के बीच। पहला है आपका जाति क्या है, What is caste, ठीक, जाति तथा जनजाति में क्या अंतर है, ठीक। तो ये आपका बताना है कि इन दोनों के बीच डिफरेंट क्या है, कास्ट और ट्राइब में क्या डिफरेंट होता है। अगला है दोस्तों कि write an essay on the cultural cultural diversity among tribes, यानी कि जनजातियों की सांस्कृतिक विविधता पर एक निबंध लिखें, ठीक। जनजातियों की कौन कौन सी संस्कृति में भिन्नताएं होती हैं उनके ऊपर निबंध लिखना है। अगला है नातेदारी क्या है, What is Kinship, इसका महत्व बताएं, ठीक, स्टेट इट्स importance, तो इसके क्या क्या importance होते हैं वो आपको बताना है। अगला है दोस्तों जनजातीय विवाह के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करें, Discuss the different types of tribal marriage, तो जनजातियों में कितने प्रकार की विवाह होती है वो आपको बताना है। क्रय विवाह हो गया, उसके बाद आपका क्या विवाह हो गया, एक होता है दान विवाह, और इसी तरह के जितने भी विवाह होते हैं आपको बता देना है। अगला है दोस्तों परिवार को परिभाषित करें तथा इसके मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें, Define family and discuss its main characteristics, ठीक। अगला है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन, धर्म की परिभाषा दीजिए कि रिलीजियस क्या है। सामाजिक नियंत्रण में धर्म का महत्व बताएं, Define religion, write about importance of religion related to social control, ठीक, यह समाज को किस प्रकार कंट्रोल करता है तो इसका आपको बताना है। यह समाज के लोगों को बांधे रखता है एक सूत्र में, इस प्रकार भी आप बोल सकते हैं, ठीक ना। और आप भारत के लोग हैं तो भारत में तो धर्म के बारे में बताने की ज़रूरत ही नहीं, सब कोई जानता है, वाकिफ है बच्चा बच्चा। अगला है टोमटे सॉरी टोटम से आप क्या समझते हैं, जनजातीय समाज में इसके महत्व को समझाइए। टोटम क्या होता है दोस्तों, ये तो मैंने भी पहली बार सुना है। टोटम से आप क्या समझते हैं, जनजातीय समाज में इसके महत्व को बताइए। What do you understand by totem, explain its importance in tribal society. तो क्या होता है ये मुझे भी बता दीजिएगा कमेंट में। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और यहाँ पे हमारा सोशोलॉजी जो है जनरल इलेक्टिव का पेपर सॉल्व होता है। और अगर आपको किसी भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखना है, किसी भी सेमेस्टर का, चाहे कोई भी सब्जेक्ट ही क्यों ना हो, तो आप हमारे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाइए चैनल में और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में जाना है, वहाँ पे आपको सारे के सारे मिल जाएंगे। और अगर आपका कोई दोस्त बीए में पढ़ता हो तो प्लीज़ उन तक भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आपके दोस्त का जो भी सब्जेक्ट ऑनर्स होगा उसका यहाँ पे मिल जाएगा, जो भी सब्जेक्ट है, जो जो भी सेमेस्टर है, ठीक ना, सभी के बीए के यहाँ पे क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं दोस्तों। तो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, मजाक नहीं बोल रहा हूँ। और अगर आपके मन में कोई भी बात हो तो आप हमें कमेंट बता सकते हैं, चाहे वो रिलेटेड हो वीडियो से या ना हो, हम आपके कमेंट का उत्तर देते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और जाते जाते एक सलाह देना चाहूँगा, फ्री का सलाह। देखिए अब आप सेमेस्टर 4 में पहुँच गए हैं, यानी कि अब आप 20 की उम्र, 20 या 21 की उम्र के आसपास होंगे। तो दोस्तों देखिए समय के साथ जो है ना अपनी जिम्मेवारियों को भी समझिए और घर परिवार की स्थितियों को भी थोड़े अपने अपने हाथ में लीजिए, और हो सके तो अब आप अपना खर्चा स्वयं उठाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि समय के साथ अगर आप खर्चा नहीं उठाएंगे ना तो आगे चलकर आप आलसी प्रवृत्ति के आदमी बन सकते हैं, लेजी बन सकते हैं। इसलिए अब अपना खर्चा स्वयं उठाने की कोशिश कीजिए। और हर माँ बाप का सपना भी होता है कि मेरा बेटा बड़ा हो रहा है, यानी कि मुझे कुछ इससे बेनिफिट होगा, आगे चलकर मुझे कुछ राहत होगी हर माँ बाप को। चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, काफ़ी बातें हो गई और आपके साथ बहुत घनिष्ठता भी निभा ली, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए, अपने हक के लिए लड़िए, नौकरी कीजिए, व्यापार कीजिए, कुछ भी कीजिए, लेकिन कीजिए, बेरोजगार मत बैठिए। Thank you.